नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। बॉलीवुड की सुप्रसिद्ध अभिनेत्री दीपिका पादुकोण जी 5 जनवरी को अपना पच्चीसवां जन्मदिन मना रही है और दीपिका जी ने बॉलीवुड एक्टर Ranveer Singh से शादी की है। आज दीपिका जी बॉलीवुड की नंबर वन एक्ट्रेस हैं और दीपिका जी ने बॉलीवुड में शाहरुख खान के साथ फिल्म ओम शांति ओम से अपनी शुरुआत की थी। फिल्मों में आने से पहले दीपिका जी मॉडलिंग करती थी और अनुपम खेर की फिल्म एकेडमी से एक्टिंग का कोर्स भी कर चुकी है। दीपिका जी ने साल 2004 में फैशन स्टाइलिस्ट प्रसाद विदप्पा के साथ मॉडलिंग की शुरुआत की थी और इसके बाद दीपिका जी ने सुमित वर्मा और वेंडेल रोड्रिग्स जैसे फैशन डिजाइनर्स के साथ भी काम किया। और दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, मॉडलिंग के दिनों में दीपिका जी को लेकर वेंडेल रोड्रिग्स ने एक बार कहा था कि अपने करियर में मैंने ऐश्वर्या राय के बाद ये पहली लड़की देखी है जो इतनी खूबसूरत और फ्रेश है। और दीपिका पादुकोण जी मशहूर बैडमिंटन प्लेयर प्रकाश पादुकोण की बेटी है और किसी ने परिवार में सोचा नहीं था कि दीपिका जी फिल्मों में जाएगी। ओम शांति ओम को डायरेक्ट करने वाली फराह खान ने दीपिका को हिमेश रेशमिया के म्यूजिक वीडियो नाम है तेरा में देखा था और दीपिका पर फिल्म मेकर फराह खान की नज़र पड़ी और बहुत पहले उन्होंने दीपिका को फिल्म ऑफर की, मगर दीपिका जी ने उस वक्त मना कर दिया था क्योंकि दीपिका को लगा कि अभी उन्हें और सीखना है। और बाद में दीपिका पादुकोण ने फराह खान की ही फिल्म ओम शांति ओम में शाहरुख खान संग डेब्यू किया। दीपिका को साल 2005 में मॉडलिंग ऑफ द ईयर मिला था और दीपिका जी किंग फिशर की कैलेंडर गर्ल भी रह चुकी है। उससे पहले लिरिल साबुन के एड में भी दीपिका जी नज़र आई थी और फिल्म की कास्टिंग के दौरान जब शाहरुख खान साहब ने दीपिका को देखा तो उन्हें दीपिका पसंद आई और उन्होंने कहा था कि ये मॉडल सुपर हॉट है। हालांकि शाहरुख खान साहब को शक था कि क्या दीपिका जी शांति का रोल निभा पाएगी। हालांकि दीपिका जी ने न सिर्फ ओम शांति ओम में काम किया बल्कि अपने काम से लोगों को हैरान कर दिया और दीपिका जी ने लोगों की सोच भी बदल दी जो सोचते थे कि मॉडल एक्टिंग नहीं कर सकती। और दोस्तों, दीपिका पादुकोण जी ने ओम शांति ओम के बाद उन्हें कभी पीछे मुड़ के देखना नहीं पड़ा और दीपिका जी ने बचना ऐ हसीनों, ये जवानी है दीवानी, तमाशा, गोलियों की रास लीला, रामलीला, बाजीराव मस्तानी, पद्मावती और छपाक जैसी फिल्मों में काम किया और आज नंबर वन हीरोइन बन गई है। और आने वाले दिनों में दीपिका जी के हाथ में कई प्रोजेक्ट हैं। दीपिका जी फिलहाल शकुन बत्रा की फिल्म में व्यस्त हैं जिसमें अनन्या पांडे और सिद्धांत चतुर्वेदी भी हैं। इसके अलावा दीपिका जी रणवीर के साथ फिल्म तिरासी में नजर आएगी, इसमें वो कपिल देव की वाइफ रोमी अली के रोल में होंगी। और देखते ही देखते आज बॉलीवुड की सुप्रसिद्ध अभिनेत्री दीपिका पादुकोण जी 35 साल की हो गई है। तो हम लोगों की तरफ से दीपिका जी को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई और वे जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है।
तो आज हम लोगों ने बात की बॉलीवुड की सुप्रसिद्ध अभिनेत्री deepika padukone जी की। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।